अपने safetyislife चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कीजिए ताकि मैं नई वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी।
हेलो एवरीवन, आपके अपने safetyislife चैनल पर आपका स्वागत है। तो आज हम जानने वाले हैं इस वीडियो में Work permit के बारे में। तो Work permit यानी एग्जैक्टली क्या होता है उसके बारे में फर्स्ट ऑफ ऑल हम इंफॉर्मेशन लेंगे। तो Work permit यानी एक ऐसा डॉक्यूमेंटेशन है जिस डॉक्यूमेंटेशन में आपके कार्यस्थल पर जो भी काम होने वाला है यानी कि जो भी टास्क होने वाला है उसके रिलेटेड सभी पॉइंट्स मेंशन होते हैं और साथ ही साथ उस काम में यानी कि उस टास्क में जितने भी हज़ार्स आने वाले हैं इन फ्यूचर उसके बारे में वो सभी पॉइंट्स वहाँ पर मेंशन होते हैं। और उस हज़ार्स के रिलेटेड आपको जितने भी प्रिकॉशंस लेनी है, जो भी प्रिकॉशंस लेनी है, वो सब पॉइंट्स वहाँ पर मेंशन करने पड़ते हैं और वो काम प्रॉपर तरीके से पूरा करने के लिए Work permit आपको फॉलो करना पड़ता है। तो Work permit एक ऐसा रिटर्न रिकॉर्ड है जो कि एक ऑथोराइज पर्सन वर्करों को काम करने के लिए एक परमिशन देता है, यानी कि एक स्पेसिफिक वर्क, मतलब यानी कि आपके कार्यस्थल पर जिस कौन से भी लोकेशन पे जो भी टास्क होने वाला है और कौन से टाइम में होने वाला है, ये सभी इन्फॉर्मेशन उस Work permit में होती है। तो आपको एक पॉइंट हमेशा याद रखना है, वो है कि आपको विदाउट Work permit आपके कार्यस्थल पर कोई भी काम करना नहीं है, अदरवाइज़ ये वायलेशन हो सकता है। अभी हम देखेंगे कौन से कौन से परमिट्स आपको आपके कार्यस्थल पर देखने मिलेंगे। तो first of all work at height permit, then second hot work permit, then third confined space permit, then fourth excavation permit और फिफ्थ Lifting permit और सिक्स्थ इलेक्ट्रिकल आइसोलेशन परमिट। ये छः परमिट आपको हमेशा आपके कार्यस्थल पर देखने मिलेंगे। तो इस परमिशन यानी कि इस परमिट में आपको कौन से कौन से पॉइंट्स देखने हैं और ये परमिट्स आपको कभी-कभी वहाँ पर आपके कार्यस्थल पर देने हैं, इसके बारे में अभी इन्फॉर्मेशन लेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं Work at height के परमिट को। तो Work at height permit आपको कभी देना है यदि आपके कार्यस्थल पर 1.8 मीटर और 6 फीट के ऊपर कुछ काम चल रहा है तो आपको Work at height का परमिट देना एप्लीकेबल है। तो फिर कौन से कौन से काम आपके कार्यस्थल पर ऐसे होंगे, तो फॉर एग्जांपल लैडर के ऊपर काम करना, स्कैफोल्डिंग के ऊपर काम करना और पेंटिंग वर्क करना हाइट के ऊपर, इस इन जैसे बहुत सारे काम हाइट पे होते हैं और 1.8 मीटर के यदि ऊपर हो रहे हैं तो आपको वहाँ पर Work at height का परमिट देना है। तो Work at height का परमिट देते वक्त आपको कौन से कौन से ऐसे मेन पॉइंट्स हैं वो चेक करने पड़ेंगे, जैसे कि किस टाइप का जॉब वहाँ पर आपके कार्यस्थल पर होने वाला है वो पहले पूछना है। Then वो जो वर्कर है जो हाइट पर जाने वाला है काम करने के लिए 1.8 मीटर के ऊपर, तो उसने full body safety harness wear किया है या नहीं, और वो full body safety harness proper condition में है या नहीं, उस वर्कर ने mandatory PPE as well as task based PPE wear किया है कि नहीं, इन सभी बातों को आपको उस परमिट में मेंशन करना है और उसके बाद ही उस वर्कर को Work at height का काम करने के लिए परमिशन देना है। तो नेक्स्ट हम जानेंगे हॉट Work permit के बारे में। यदि आपके कार्यस्थल पर कुछ स्पार्क्स, फ्लेम या फायर पार्टिकल्स कुछ प्रोड्यूस हो रहे, जिस काम के वजह से प्रोड्यूस हो रहे, और वो काम आपके यदि कार्यस्थल पे चल रहा है तो वो एक हॉट वर्क के रिलेटेड है, तो उस जॉब के लिए आपको हॉट Work permit देना एप्लीकेबल है। तो ऐसे कौन से कौन से काम आपके कार्यस्थल पर चलेंगे? For example welding work, grinding work, gas cutting work, जैसे इन कामों में फायर पार्टिकल्स प्रोड्यूस हो रहा है यानी कि हीट प्रोड्यूस हो रहा है, तो इसीलिए आपको उस जगह पे हॉट Work permit देना ही है। तो इस परमिट को देने के टाइम आपको कौन से कौन से मेन पॉइंट देखने पड़ेंगे यानी कि चेक करने पड़ेंगे, उसके बारे में जानते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल वो जो वेल्डर है जो टास्क कंप्लीट कर रहा है वो एक प्रॉपर ऑथोराइज वेल्डर है या नहीं। देन सेकेंड, वो वेल्डिंग मशीन प्रॉपर कंडीशन में है या नहीं, जो वेल्डिंग मशीन की केबल है उसकी इंसुलेशन प्रॉपर है या नहीं। देन फ्लैशबैक अरेस्टर, जब भी फॉर एग्जांपल कुछ गैस कटिंग सेट के साथ कुछ काम हो रहा है तो फ्लैशबैक अरेस्टर वहाँ पर अवेलेबल है या नहीं, यानी कि बोथ साइड्स, ऑक्सीजन के लिए भी और एसिटिलीन सिलेंडर के लिए भी फ्लैशबैक अरेस्टर है या नहीं वो चेक करना है। देन लास्ट, उस जगह पे फायर प्रोड्यूस हो रहा है तो आपको फायर लगने का चांसेस भी है, तो वहाँ पर फायर एक्सटिंग्विशर है या नहीं वो भी चेक करना है। तो हॉट वर्क देते समय आपको ये पाँच पॉइंट मेन चेक करना है और उसके बाद ही आपको हॉट Work permit वर्कर को देना है। नेक्स्ट है Confined space permit. तो कन्फाइंड स्पेस का परमिट आपको कभी देना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल आपके कार्यस्थल पर एक वर्कर ऐसी जगह पे जॉब कर रहा है, उस जगह पे प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिल पा रहा है, बहुत कंजस्टेड जगह है, उस जगह पर जाने का और आने का रास्ता एक ही जगह से है और वहाँ पर एक प्रॉपर तरीके से काम करने की एक सुविधा नहीं है, तो उस जगह को हम कन्फाइंड स्पेस बोलते हैं। तो ऐसे कौन से कौन से काम कन्फाइंड स्पेस में आते हैं, जैसे कि आपके कार्यस्थल पर कोई एक वर्कर बॉयलर्स, सेवर्स और साइलोस के अंदर जाके वेल्डिंग का काम कर रहा है या पेंटिंग का काम कर रहा है, मैनुअल्स के अंदर जाके कुछ हाउसकीपिंग का काम कर रहा है, कुछ मेंटेनेंस का काम कर रहा है, ये सभी वर्क्स कन्फाइंड स्पेस में आते हैं। तो कन्फाइंड स्पेस का परमिट देते वक्त आपको कौन से कौन से मेन पॉइंट्स चेक करने हैं, तो उस जगह पर हाउसकीपिंग हुआ है कि नहीं वो फर्स्ट चेक करना है, यानी कि स्लिप ट्रिप फॉल्स वो हज़ार हो सकता है। देन ऑक्सीजन लेवल चेक करना है, टॉक्सिक गैस का स्टेटस चेक करना है, वेंटिलेशन और इल्यूमिनेशन Confined space में है या नहीं, वो फर्स्ट ऑफ ऑल चेक करने हैं। तो ये सारे मेन पॉइंट्स जो है वो आपको कन्फाइंड स्पेस का परमिट देते वक्त चेक करने हैं। नेक्स्ट है इलेक्ट्रिकल आइसोलेशन परमिट। ये परमिट आपको तभी यूज़ करना है जब भी आपके कार्यस्थल के ऊपर कुछ इलेक्ट्रिक के रिगार्डिंग वर्क हो रहा है। तो ये परमिट देते वक्त आपको कौन से कौन से पॉइंट्स को चेक करना है। First of all authorise electrician वहाँ पर होना चाहिए। सेकंड, वो जो इलेक्ट्रिक के रिगार्डिंग जो काम हो रहा है वो उसके पहले, काम होने से पहले टोटली इलेक्ट्रिकल एनर्जी शटडाउन होनी चाहिए। देन वहाँ पर लोटो प्रोसेस अप्लाई होना चाहिए और साथ ही साथ वो इलेक्ट्रिशियन ने mandatory as well as task based PPE भी वेयर करना चाहिए, तो ही उसको ये परमिट आप दे सकते हो। नेक्स्ट है Excavation permit. Excavation permit यानी आपको ये परमिट तभी देना है जब भी आपके कार्यस्थल के ऊपर कुछ खुदाई का काम हो रहा है। तो ये परमिट देते वक्त आपको कौन से कौन से पॉइंट्स चेक करने हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अंडरग्राउंड यूटिलिटीज चेक करनी है, यानी आपको जहाँ पर खुदाई का काम करना है वहाँ पर कुछ इलेक्ट्रिक की केबल या गैस की केबल्स वगैरह वहाँ पे नहीं है ना, वो पहले आपको चेक करना है। सेकंड, वहाँ पर आपको बैरिकेशन करना है। देन थर्ड, आपको एक प्लांट लेआउट लेना है, यानी कि जहाँ पर आपको खुदाई का काम करना है वहाँ पर एक लेआउट होनी चाहिए आपके पास, मतलब यानी कि कहाँ पर आपको एग्जैक्टली एक्सकवेशन करना है उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन उसमें मिल जाती है। और साथ ही साथ आपको वहाँ पर साइनेजेस बोर्ड भी अप्लाई करने हैं और ये होने के बाद ही आपको Excavation permit देना है। पर ये परमिट के पहले आपको प्लांट लेआउट ये लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है Lifting permit. यदि आपके कार्यस्थल के ऊपर कोई ऐसा मटेरियल जो जिसका वज़न केजी में नहीं बल्कि टन में है और वो शिफ्टिंग हो रहा है एक जगह से दूसरी जगह, तो उस समय आपको क्रेन की हेल्प लेनी है, तो उस जगह आपको Lifting permit देना है। तो Lifting permit देते वक्त आपको कौन से कौन से पॉइंट्स चेक करने हैं, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको लिफ्टिंग प्लान चेक करना है। देन सेकंड, क्रेन की कैपेसिटी चेक करनी है, साथ ही साथ मटेरियल वेट भी चेक करना है। देन जो मटेरियल वेट यानी कि जो मटेरियल आप उठाने वाले हो वो मटेरियल को उठाने के लिए जो वेबस्लिंग लगती है, डी शैकल लगती है, क्रेन हुक लगता है, वो पहले उसका इंस्पेक्शन होना चाहिए। देन ये क्रेन चलाने के लिए जो ऑथोराइज ऑपरेटर होना चाहिए और सिग्नलिंग देने के लिए रिगर प्रॉपर होना चाहिए।
तो अभी हम देखेंगे परमिट वैलिडिटी के बारे में। बेसिकली Work permit जो होता है वो सिर्फ वन शिफ्ट के लिए ही एप्लीकेबल होता है। यदि आपकी शिफ्ट एट आवर्स की है तो वो जो परमिट आपने दिया हुआ है वर्कर को, तो वो सिर्फ एट आवर्स के लिए ही एप्लीकेबल होगा। यदि आपकी ड्यूटी ट्वेल्व आवर्स है तो वो जो परमिट है वो ट्वेल्व आवर्स के लिए ही एप्लीकेबल होगा। यानी आपके कंपनी के रूल के हिसाब से वो परमिट एप्लीकेबल, यानी कि वो परमिट का जो टाइमिंग है वो वहाँ पे एडजस्टेबल रहेगा और ये परमिट का टाइम ही आपको वहाँ पर फॉलो हमेशा करना है। टाइमिंग के बाद यदि कुछ वर्क हो रहा है तो आपको वो परमिट आगे एक्सटेंड करना है। आज हमने इस वीडियो में परमिट्स के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन ली है। मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद।